मोधी सरकार ने लाइव आकर किया बड़ा एलान EPFO के खाताधारकों को न्यूंतम पेंशन एक हजार से बढ़ा कर नौ हजार रुपए करने को स्विकृती दी साथ ही पेंशन में तीन नए बदलाव भी सरकार ने जारी किया है और आपको साथ में अन्य महगाई भत्ते देने को लेकर फैसला सुनाया है सरकार ने देखिए वीडियो में पूरी रिपोर्ट और इसके साथ ही वो जो बड़ी खबर जिसका इंतजार हम सभी लोग कर रहे हैं कि इस बैठक में आखिर कौन से विशेश मसादे पर महर लगी वो साफ हो सकती है अब से थोड़ी देर के अंदर जिस पर अब कैबिनेट की महर लगी है इस मीटिंग के अंदर ये कैबिनेट की बैठक जिसके बारे में अभी तक कोई कुछ बताने के लिए तयार नहीं था कि इसका एजेंड़ा क्या है किन खास विश्यों पर आज चर्चा होनी थी लेकिन आज सुभा प्रधान पंतरी ने जब ये कहा कि ये एतिहासिक नड़ेओं वाला छोटा लेकिन बड़ा महतपून सत्र होगा EPS 95 पैंसन धारकों के लिए सुप्रेम कोड की तरब से लेटेस्ट अबडेट सुप्रेम कोडने की दो नई गोशना हैं जिसका सीधा असर आपकी EPS पैंसन पर पढ़ने वाला हैं लमे समय की बाद यानिकी सुप्रेम कोडने पैंसन धारकों को बहुत बड़ा तुपा दिया है सुप्रेम कोड की तरब से जो दो नई गोशना ही वे जिसका सीधा असर आपकी EPS पर पढ़ने वाला हैं और आपकी पैंसन में बंफर आपको बड़तरी मिलेगी, साथ में आपकी आने मांगी है, उनको लेकर भी सुप्रेम कोड़ने अभी अभी ताजा बड़ा फैंसला जारी किया है, CBT की बड़क के अंदर, जिसका आप सभी पैंसन धारकों को मिलने वाला है, दोनों फैंसले जो जारी किया, जो कि सभी पैंसन धारके उनके हक में होने वाले, उनकी पैंसन बड़तरी को लेकर है, और उनका जो आपकी मांगे उनको लेकर जारी हुआ है, तो पैंसन आपको किदनी बढ़कर मिलेगी, साथ में आपको कौन-कौन सी अने सुईधा मिलेगी, उनके बारे में नहीं कि सप्रेम कोर से न ज्यार करें कि स्प्रेम कॉर्ड उसका लमई फैसला है पर पैसला कब सुनाइब यहाँ आजिका काका तो उसको लेकर स्प्रेम कूर की तरप से इस तरकी यान कि बड़ी अब बलेटारी कि समय कोरें आपकी 55 का बोत्तरी Settings को सुय करती दिये. CBT की बैटे के अंदर आपकी pension को 1,000 रुपे से बढ़ा करके 9,000 रुपे करने को लेकर मंजूरी दी अब आपको minimum pension 1,000 रुपे की 9,000 रुपे मिलेगी साथ में आपकी DA को लेकर मांगती की मांगाई बतर में मिले तो उन्हें अच्छी हैनकी pension का भी फाइदा मिलेगा higher pension इसके इसाब से आपको मिलेगी आपकी एज कितनी है उसे सब साब को higher pension का फाइदा मिलेगा और बात करेंगर आप 2004 से पहले बाद रिटार्ड हुए करम चारी है तो आपके लिए pension के बेदबाव को पूरी तरह से खतम किया गया है और बात करें pension के बुक्तान की तो pension का बुक्तान दसरे से पहले पहले यान की दिवाली से पहले पहले आपकी खातों में pension का बुक्तान किया जाएगा साथ में आपकी बॉनस की रासी को लेकर भी अपडेट आ रहा है करम चारी बोनस करी दिया से को लेकर नजयर करें, उनके खाता में जल्दी बोनस का पैसा भी मिलेगा, यहन्कि दसरे से पहले पहले होने वाला है जिसको लेकर बहुत अच्छी तारडा अपडेट आ रही है शात्वें वेतन आयों के किरमचारें के लिए अक्छी ख़वर उनके लिए आच चुकिये त्यारों की सीजन में उनके लिए बहुत बड़ा तोकाओंने मिला है साथवा वेतनायों की करमचारी उनके लिए बहुती बड़ी यानकी गुड़निऊ जा चुकी है त्यारों में डिये की नहीं आगी बोनस से तेज़ोरी भरने वाली यानि की आपके बोनस को लेकर लेतेष्ट अपडेट आचुकी है किन-किन करम-चैन को ज्यादा बोनस मिलेगा किन-करम-चैन को कम बोनस का पैसा मिलेगा उसमें बहुत बड़ा बदलाओ और अपडेट आचुका है आपके यनकी बोनस को लेकर उसके बारे में जाने वाले हैं कि चैनल को सब्सक्राइब कर दे, पासर बटन दिखेगा, गंटी का यंकी, बेल आकन दिखेगा, उससे भी दबा करके, वल पर ब्रेस कर दे, ताकि आने वाले ऐसी और भी नई वीडियो आपको सबसे पहले मिलेगी, केंदरी करमचैर को अपने मांगाई बते के एलान का काफी लंबे समझें जा रहे हैं, आम तोर पर डियो में बड़ोतरी का अईलान दसरा तक हो सकता है, इस तरह का अनुमान लगाया जा रहा है कि, इस बार भी कुछ ऐसी उम्मीद दिखाई दे रही है कि, एक्सपर्ट की मानना है कि, दूसरी चेमाई के लिए 4 पिस्ति का इज़ा के आसपास करती हैं, तोरी की सीजन में डिया हाई का तौपा मिल जाता है, इस बार भी उम्मीद की जा रही है कि, उनके मांगाई बत्ते का अईलान दसरे तक हो जाना है अच्छा है, इस तरह की उम्मीद की जा रही है, अलांकि इसको लेकर अभी तक कोई उपचारिक यान के बॉनस का तौफा मिलेगा, तो बताते कि भारतिया रेलवे करमचैन को हर साल दिवाली के असपास प्रोडिक्टिविटी लिंक्ट स्पॉनस यान की पी लवी का बुक्तान किया जाता है, इसमें अठोतर दिनों की सैलिक की बराबर बॉनस मिलता है, इसमें सबसे नीचले ग्रेड यान की ग्रूप C और ग्रूप D के करमचैन को इसका बुक्तान होता है, नियुंतम वेतन के अधार पर बॉनस की रकम को करमचैन के खाता में टांसपूर किया जाएगा, हलांकि इस बार रेलवे जो फंडरेसन में इसमें बड़ोत्री की मांग रखी है, लेकिन इस अधार पर संसोतित बॉनस देने की मांग रखी, जिसके बाद डिमार्ड रखी गई थी कि एक जनवरी 2016 का जो साथवे वेतन आयो की सिपारिश से रेलवे में लागू की गई थी, लेकिन करमचैन का बॉनस पी, अलबी, अब भी, भुक्तान, छटे वेतन के अधार पर निय सरकर की तरफ से ये बॉनस करमचैनों को तारिकी सीजन में ही मिलता है, रेल मंतर रने बढ़ाने और अनकी जो रेलवे करमचैन उनका जो वेतन और डिय बढ़ाने को लेकर और सुर्ख सा सुनेचित करने के लिए परुसान के तोर पर सभी को नॉन गेजेटेड करमचैनी ग और रेलवे करमचैनी मांसंग के मताबिक ग्रूप C और ग्रूप D के सभी करमचैनों को बॉनस के तोर पर सरफ यानकी 17,901 रुपे ही मिलते हैं, इसकी कल्कुलेसन भी इस चठे वेतन के आदार पर, नियुन तम वेतन 7,000 रुपे के आदार पर ही होती है, रेलवे करमचैन रेलवे करमचैने के बॉनस को बॉक्तान के तोर पर करने से सरकारी करणे पर यानकी 1832 रुपे से ज्यादा का बॉज़ पढ़ने वाला है, अनुमान इस तरह का लगया जा रहे हैं की, यह वित्ते बॉज़ से तब तक यानकी PLB की कल्कुलेसन 6 वेतन के आदार पर नियुन बज़र की आपको त्यारों की सीजन में ये PLB का जो बॉनस है, वो आपको जल्दी मिलने वाला हैं, दस्तरच से पहले पहले आपको यह रासी मिल सकती हैं, आपके अकाउंट के अंदर जो बॉनस को लेकर करमचैने वर अगये रेलवे, करमचैने वो काफी लमे समय से यानक खातों मेकब गुपतान करेगी, तो आपको जल्दी यह रासी मिलने वाला हैं, तो इस तरह की आपके लिए अच्छी अपडेट आ रही हैं